देखिए, आज जिस कंपनी के बारे में हम बात करने वाले हैं, जिस शेयर को हम आज देखने वाले हैं, ये मेरे पोर्टफोलियो का one of the best share है और बहुत अच्छे रिटर्न ये फ्यूचर में दे सकता है। बहुत ज़बरदस्त कंपनी ये मुझे दिखाई देती है, इसलिए मैं आपके लिए ये शेयर आज लेकर आया हूँ। अगर देखिए आज का इसका रिटर्न देखें तो लगभग डेढ़ परसेंट ये गिरा हुआ है। पाँच दिन का अगर इसका हम रिटर्न देखें तो पाँच दिन में दिया है एक आधा परसेंट का रिटर्न। और अगर एक महीने की बात करें तो एक महीने में आठ परसेंट पॉजिटिव है और मैक्सिमम बात कर, बात करें तो देखिए हम देखते हैं कि पाँच परसेंट ये बढ़ा हुआ है। लेकिन ये देखिए दिसंबर में नौ दिसंबर को ही ये दो कंपनियां थी मर्ज हुई हैं आपस में, तो दिसंबर से अब तक पाँच परसेंट के इसने पॉजिटिव रिटर्न अभी दिए हैं और बहुत शानदार ये कंपनी होने वाली है। बस चार से पाँच मिनट आप वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा तो आपको जो है पूरी जानकारी इसके बारे में मिल जाएगी। और देखिए इसमें जो है पहले से ही बहुत अच्छी कंपनी थी, बहुत तकड़ी बैलेंस शीट थी, लेकिन अब जाके और भी बहुत बढ़िया ये कंपनी हो चुकी है। एक लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ अट्ठासी करोड़ का इसका मार्केट कैप हो गया है। छियालीस सौ तीस का करंट प्राइस चल रहा है अभी। छोटा सा Dividend भी देती है लगभग एक परसेंट का, बुक वैल्यू तीन सौ ग्यारह की, उनतालीस के पीई पर है, पीई भी सस्ता मिल रहा है अभी। और अट्ठाईस दशमलव पाँच की इसकी आर ओ ई और आर ओ सी देखें तो पैंतीस दशमलव सात की है। ये कंपनी है हमारी IT sector की। अगर कंपनी के हम कॉन्ज और प्रोज की बात करें तो देखिए कॉन्ज में कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, सिर्फ ये है कि पंद्रह परसेंट ऊपर बुक वैल्यू से अपने ट्रेड कर रही है। ये देखिए डिक्रीज हुई है प्रमोटर होल्डिंग, क्योंकि कंपनी मर्ज हुई है तो फ़र्क पड़ता ही है। लेकिन प्रोज देखिए ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री कंपनी है, एक गुड क्वार्टर कंपनी दे सकती है और लगभग तीस परसेंट का इसका आर ओ ई बना हुआ है। साथ ही साथ कंपनी का हेल्दी Dividend पे आउट भी बना हुआ है। कंपनी के अगर कंपैरिजन में देखें तो T C S, Infosys, H C L technology ये कंपनियां इसकी आती हैं कंपेयर में। देखिए अगर सेल्स की बात करें तो कितना शानदार है। चार हज़ार नौ सौ बीस करोड़ की सेल्स कभी हुआ करती थी दो हज़ार चौदह में, बढ़ते बढ़ते पहुंच गई है पच्चीस हज़ार छः सौ बहत्तर करोड़ की सेल्स। और देखिए ओ पी एम देखें तो अट्ठारह परसेंट का है। प्रॉफिट देखें तो पैंतालीस सौ चौरासी करोड़ का प्रॉफिट है। बहुत शानदार प्रॉफिट कंपनी कर रही है, बहुत सेल्स अच्छी कर रही है। देखिए कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ देखें तो अड़तालीस परसेंट से बढ़ी है जब से मर्ज हुए हैं, इकतीस परसेंट से प्रॉफिट ग्रोथ, और तब से सी ए जी आर नहीं बढ़ा है तो सी ए जी आर थोड़ा सा नेगेटिव हमें दिखा रहा है यहाँ पर। और इक्विटी पर रिटर्न देखिए हमेशा तीस परसेंट के आसपास ही रहा है, तो तीस परसेंट का रिटर्न एक बहुत अच्छा रिटर्न माना जाता है। रिजर्व है कंपनी के पास नौ हज़ार एक सौ पिचहत्तर करोड़ के, कर्जा है आठ सौ चौबीस करोड़ का छोटा सा, तो ऑलमोस्ट डेब्ट फ्री है। एक लाख छत्तीस हज़ार करोड़ की कंपनी के सामने आठ सौ करोड़ का कर्जा कोई मायने रखता नहीं है। और देखिए प्रमोटर होल्डिंग जो है अभी भी लगभग लगभग सत-, उनहत्तर परसेंट के आसपास है। और एफ आई आई हैं साढ़े नौ परसेंट और साढ़े दस परसेंट देखिए डी आई आई। और गवर्नमेंट कितना अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न है, गवर्नमेंट भी है zero point zero four percent, public सिर्फ ग्यारह परसेंट है। अदर ने भी जीरो पॉइंट जीरो वन की एक छोटी सी होल्डिंग ले रखी है इसमें।
अब देख लीजिए कंपनी का नाम L T I Mindtree limited. पहले ये लार्सन एंड टुब्रो होती थी और माइंडट्री, ये दो अलग अलग थी, दोनों ने इन्होंने मर्ज किया। देखिए लार्सन एंड टुब्रो इन्फोटेक और जो हमारी माइंडट्री थी, ये दोनों का विलय हुआ है इनका दिसंबर में। उसके बाद ये मर्ज होने के बाद एक बहुत बड़ी कंपनी के रूप में उभर के आए हैं। और अगर आप देखें इसका रेवेन्यू तो देखिए बैंकिंग और फाइनेंशियल से भी ये कमा रहे हैं, साथ ही साथ इंश्योरेंस से भी है चौदह परसेंट, मैन्युफैक्चरिंग भी कर रहे हैं, साथ ही साथ देखें तो एनर्जी में भी कंपनी काम कर रही है। तो हर सेगमेंट में अब ये जो हैं एंट्री कर रहे हैं और बहुत अच्छा रेवेन्यू इकट्ठा कर रहे हैं। अब ये बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं। तो देखिए इसका प्रॉफिट जो है शेयर होल्डर्स को भी डेफिनेटली होने वाला है। और सर्विस वाइज करें तो एडीएम से देखिए, एडीएम एंड टेस्टिंग से चौंतीस परसेंट आता है इसका, और इंटरप्राइजेज सोल्यूशन से इकतीस परसेंट का, क्लाउडिंग से भी चौदह परसेंट का रेवेन्यू है। तो हर जगह देखें तो हर जगह कंपनी अच्छा करते हुए दिखाई देती है। और अगर हम इसकी एम्प्लॉय की बात करें तो देखिए पचास हज़ार एम्प्लॉय इसमें काम करते हैं ग्लोबली, मतलब इंडिया में नहीं सिर्फ बाहर भी ये काम करती है। टोटल मिला के पचास हज़ार एम्प्लॉय इसके पास हैं। बहुत बड़ा एक एम्प्लॉय बेस्ड है इसका। और देखिए कंपनी जो है कुछ एक्विजिशंस भी कर रही है। ये एक्विजिशन किया है एक एट पॉइंट फोर मिलियन डॉलर्स का। तो अब जो है कंपनी बहुत अच्छा करते हुए दिखाई दे रही है। पहले से ही अच्छी थी, लेकिन जब से दोनों मर्ज हुई हैं तब से तो बहुत ही शानदार कंपनी ने कामकाज करना शुरू कर दिया है। और देखिए ये देखिए अमेरिका से छियासठ परसेंट रेवेन्यू आता है इसका, यूरोप से सोलह परसेंट, इंडिया से आठ परसेंट, और इंडिया के अलावा जो रेस्ट एशिया बचता है वहाँ से तीन परसेंट है और बाकी वर्ल्ड से सात परसेंट का है। तीस कंट्रीज में ये कामकाज करती है कंपनी। छत्तीस डिलीवरी सेंटर्स हैं इसके, पचास से ज़्यादा सेल्स ऑफिस हैं इसके। तो बहुत बढ़िया कंपनी का फ्यूचर होगा। देखिए शेयर महंगा तो है, लेकिन महंगे का मतलब है कि शेयर की कीमत बड़ी है, वैसे महंगा नहीं है, वैसे तो बहुत अच्छे प्राइस पर है। ये चार हज़ार का जो आप शेयर प्राइस आज देख रहे हैं, ये चालीस हज़ार भी हो सकता है। जैसे एम आर एफ का भी सौ दो सौ पे भी ट्रेड करता था, आज अस्सी हज़ार है, तो ये भी ऐसा रिटर्न दे सकता है। और आईटी सेक्टर है तो आईटी सेक्टर के रिटर्न आपको पता ही है कैसे होते हैं। तो दोस्तों देखिए वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए थी। अगर आप पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एक बार अपनी एनालिसिस ज़रूर कर लें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।